जितनी जल्दी COVID-19 के प्रकोप की पहचान हो जाती है, इसे नियंत्रित करना और वायरस को फैलाने से रोकना उतना ही आसान हो जाता है। मैरी एक समुदाय आधारित स्वास्थ्य कार्यकर्ता है। वह हमेशा अपने समुदाय में COVID-19 के संभावित नए प्रकोपों के बारे में जानकारी तलाश करती रहती है। उसे यह जानकारी अलग-अलग जगहों पर मिलती है। हो सकता है वह बाजार में एक अफवाह सुने। वह सोशल मीडिया पर कुछ लिखा हुआ देख सकती है। हो सकता है उसकी सैलून वाली नाई ने उसे कुछ बताया है। जानकारी का स्रोत जो भी हो, मैरी जानती है कि उसे इसे गंभीरता से लेने और अपने सुपरवाइजर को रिपोर्ट करने की आवश्यकता है। वह संभावित COVID-19 प्रकोपों के बारे में जो भी खबर सुनती है, उसे नोट पुस्तिका में या अपने फ़ोन पर लिख लेती है। वह व्यक्तिगत जानकारी को गोपनीय रखती है। वह हर रोज एक रिकॉर्ड बनाती है, भले ही वह रिकॉर्ड करती हो कि उसने COVID-19 के किसी भी संदिग्ध मामले के बारे में नहीं सुना है। एक स्थानीय फार्मासिस्ट मैरी को पास के एक गाँव में एक सामाजिक सभा के बारे में बताता है, जहाँ एक घर में पंद्रह लोग एक साथ थे। बाद में उनमें से कुछ लोगों को बुखार और खांसी हो गई। मैरी उस सभा के समय और स्थान के बारे में लिखती है और उसके बारे में कोई भी अन्य जानकारी जो उसे पता लगी है, जैसे कि किसने भाग लिया और उनके क्या लक्षण हैं। फिर मैरी ने यह सूचना अपने सुपरवाइजर को दी। उसका सुपरवाइजर जानकारी की जाँच करता है और पुष्टि करता है कि यह COVID-19 के संभावित प्रकोप का संकेत हो सकता है। इसके बाद वह तीव्र प्रतिक्रिया टीम के लिए उस गाँव का दौरा करने की व्यवस्था करती है, जहाँ सामाजिक सभा आयोजित की गई थी। टीम को COVID-19 के संदिग्ध मामले मिलते हैं, जिनकी जाँच करके पुष्टि की जाती है। वे गंभीर लक्षणों वाले लोगों और जो भी विशेष रूप से अतिसंवेदनशील हैं, उनकी देखभाल की व्यवस्था करते हैं। मैरी समुदाय के उन सदस्यों को सहायता करती है जो बेहतर होने तक घर पर ही क्वारंटीन और खुद की देखभाल कर सकते हैं। न्यूनतम चौदह दिनों के बाद इन लोगों में COVID-19 का आगे संकेत नहीं दिखते हैं और नकारात्मक परीक्षा का परिणाम यह पुष्टि करता है कि वे उससे उबर गए हैं। मैरी उन्हें अपने घरों में फिर से बसने में मदद करती है। मैरी ने बीमार हुए लोगों की मदद की और संकेतों की जल्द रिपोर्टिंग करके उसने वायरस को फैलने से रोका।